हेलो दोस्तों, आइए समय और दूरी का एक प्रश्न हल करते हैं और देखते हैं शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से इस प्रश्न को कैसे हल किया जाए। जैसा कि प्रश्न में लिखा है, राजन अपने घर से विद्यालय 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाता है और वह विद्यालय से घर 20 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से वापस साइकिल द्वारा वापस आता है। तो इस दौरान उसे आने जाने में कुल तीन घंटे का समय लगता है। तो घर से विद्यालय की दूरी कितनी है, यही हमें ज्ञात करना है। तो आइए हल करते हैं। तो दूरी बराबर एक ट्रिक होता है, x into y upon x plus y into T. X जो है घर से विद्यालय या कोई स्थान उसके जाने की गति क्या है और वाई वापिस उसी दूरी को आने के समय क्या गति है वो है। तो x into y upon x plus y into T जो टाइम है आने जाने में कितना समय लगा है घंटे में वो लिखते हैं। फिर से समझते हैं, एक्स जिस गति से आप जाते हैं और वाई जिस गति से वापस आते हैं, तो x into y upon x plus y into T, T time घंटे में है। तो इसमें यहाँ रखते हैं मान को दस, एक्स का मान दस हो गया, दस इंटू वाई वापिस विद्यालय में बीस अपान एक्स प्लस वाई दस प्लस बीस इंटू टी तीन घंटे, फिर दस इंटू बीस, बीस और प्लस दस तीस इंटू तीन जो टाइम है। हल करते हैं, यहाँ से जीरो जीरो से कट गया, यहाँ से थ्री से थ्री कट गया, हुआ कितना? टू इंटू टेन, दस गुणे बीस, बीस नहीं यहाँ टू है, यहाँ से जीरो कटा हुआ है तो बीस, ये दूरी मिल गई हमको। और कितना है? बीस किलोमीटर, यही हमारा आंसर होगा। तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से, इस क्वेश्चन को शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से समझ में आया होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही दोस्तों ये चैनल हमारा सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।